बिहार के बहुत लोगों कंने निमंत्रन। दिया गया है तो अगर बात करें राजनितीजसी कि किसको निमंत्रन में गया है। देखे, निमंत्रन हमारे यहां सब लोग स्रेष्ट है, राजनिती में सब भ्याइपी है, सब का सम्मान है, हम तो सबों को राम के दरबार में उपस्थित कराना चाहते हैं, लेकिन कुछ हमारी भी मजबूरिया है, इस बात को आपको बेभारी के शरूप में लोग नहीं समझ पाते हैं, हम पूरे देश में 10 करोर लोगों को, और कालिकरता उत्साओं है, एक काता है 13 करोर लोगों को, क्योंकि 13 करोर लोगों से हम लोगों निलग बग राममंदिर बनाने के लिए, उस समय सब अबरपन करबाया था, तो उन सबों को न्यूमंत्रन देंगे, और सबों उसे प्रार्थना करेंगे अयोध्या आओ, लेकिन उसमें जो पहला फेज है वो है प्रान प्रतिष्था का, 22 और 23 ये दो तारिकों प्रान प्रतिष्था का कार्जिक्रम है, उससे पहले से ही दर्शन पर रोक लग जाएगा, उने इस तारिक से दर्शन बंद, क्योंकि कई प बुला रहे हैं, उसमें भियाएपीच की संख्या नहीं बुला रहे हैं, उनको प्रार्थना कर रहे हैं आतजोर करके कि आप 22 को ना आए, क्योंकि यहां सुरक्षा का सबसे बड़ा मुद्दा है, आप जानते हैं कि डेली कुछ ने कुछ चुनोतियां आ रही है, और वो च परकार हमारे प्रसासन के सुरक्षित होते हुए, देश में किस परकार की घटनाई घट जाती है, तो अभी तुरत दिखाए दिया, नया परलिया मिंट बना, पाली-पाली बैठक हो रही थी, और परलिया मिंट में गैस लेके घुश गया, यहां तक कि छोड भी दिया उसक तब भारत के भाग्य में दुरभाग्य का दिन लिखा गया होता है, तो जब वहां यह इस्तितित है, तो अजोध्या यह बहुँ छोटी-छोटी गलियों बाली अस्थान है, छोटे से अस्थान है, अजोध्या कसमा हमारे जिला हेटक्वांटर से भी छोटा है, अब उसमे करोरों लोग एक दिन जूट जाए, तो कहां खरे होंगे, कहां उठेंगे, कहां बैठेंगे, कहां व्यवस्ता कर पाएंगे, कराके कि ठंड होगी, कुछ लोग ठंड में ठी ठूड के मड़ जाएंगे, दोसी कौन होगा, सुरक्षा कर्मी कोई हमारे भी आइपी गए, उन 24 ताडिक के बाद भी दर्शन हो सकते हैं भगवान के, तो उस दिन हम लोगों ने कहा है, कि आप 24 के बाद आईए, आपका स्वागत है, आप हमारे सम्मान निये हैं, आपके सम्मान के अनूप हम आपको वहां पर में दर्शन करा सकें, यही केबल हम लोगों का अग्रह है, तो प्रांथ के अंदर भ्यापी की संख्यां कर लिजे तो सैक्रों में हो जाएगा। जिनको जिनको सरकार की ओर से मुहाया दी गई है वो विसिस्ट नागरी की में जाते हैं। तब बताईए हम कितनी को कर सकेंगे। इसलिए उस दीन हम लोगों ने प्रमुक्ता रखा है संतों का। संतों के साथ साथ देश को जिन्होंने अपने योग्यता और मेधा के करन से कुछ दिया है। तो उनको भी सम्मान में बुलाया गिया है। और कुछ लोग जजमान के होंगे। सौं से अजिक ताप्त के मीडिया के लोग सारे छे हजार लोग रहना है। एक हजार लोग तो हमारे स्विक्रिटी के ही रहने बाले हैं। साथ हजार में कितकों लगे। चार हजार सारे चार हजार तहम्रे संथी रहने बालेय को निमंत्रन हम सब को देंगे। देश का कोई भी नागरिक नहीं है। को जहां तक हम पहुंच पाएंगे निमंत्रन देंगे भी आईपी को भी सब को देंगे लेकिन प्रार्थना करेंगे कि 22 तारीक के कार्जिकरम में जिनको बुलाया जाएगा वही 22 को जाए बांकी दरबार सब के लिए खुला हुआ है इसलिए यह विसे ही नहीं उठता है कि क कुनी मंत्रन दिये मंत्रन हम 13 करोर लोग को देंगे 13 करोर परिबार को माने 25 करोर लोग पहुंचने का हमारा लक्ष है देंगे अब जो कल मैं गया था मन ये गवरेर के साब के यहां उनको दिया और उन्होंने हमको बताए उनको कि प्रानपरतिष्ठा 22 को है चोबीस से दर करने भगबन का यहीं भी से है देखिए फंडा यहां क्या है लोग समझता है कि सब 22 को जाए 22 को जाने के लिए एक तो सुरक्षा करण से प्रतिबंदित हो जाएगा और जारे में लोग नहीं रह पाएंगे हमारे बिहार के पटना से अधिक ठंड पड़ता है उत्तर प्रदेश के अयोध्या में जैसे जैसे हिमाले की और बढ़ेंगे वैसे वैसे ठंड की मत्रब बढ़ती जाती है तो समझ भूज के ही कोई कालिजकरम करेंगे और इसलिए 22 के कालिजकरम निड़धारित संख्या ह कि साड़े छे हजार लोग रहेंगे इसमखेल जगत के शिख्षा जगत के साहीत जगत के से लेकर के बैज्यानिक शंत यह लोग रहेंगे वियार के मुख्मंत्री से मुलपात हुई है। झाल झाल